Hello student, welcome back to my channel. तो स्टूडेंट, आज के लेक्चर में हम Poem Explanation करने वाले हैं। हमारी Grade 7 English के बुक Honeycomb है और उसकी जो पोएम है उसका नेम है आपका चिवी। चिवी बेसिकली स्टूडेंट बोला जाता है उस चीज़ के लिए, यानी कि जो चीज़ हमें बार बार लोग कहते हैं करने को, यानी कि ना करना, समवन और something which people say us to repeatedly to do something, यानी कुछ ना कुछ करने को। तो बेसिकली नाक करना, नाक का मतलब होता है student to continuously complain to somebody about your behaviour और टू do something, यानी कि ऐसे करो, वैसे करो, ऐसे करो, जो हमारे साथ बचपन से अभी तक बहुत होता है, ये हर बच्चे ने एक्सपीरियंस किया होता है। तो आज वही हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए पोएम का अब हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन करेंगे जो हमारे माइकल रोजन ने लिखी है। तो देखिए आपके उस स्टेंजास में पहले कुछ दिया है, ask yourself as well as your partner, मतलब अपने से भी पूछो और साथ साथ अपने पार्टनर से भी पूछो। Do you like to be always told what to do और not to do? क्या आपको पसंद है कि आपको अच्छा लगेगा कि आपको बोला जाए कि आपको ये करना है, ये नहीं करना है? तो आपको बार बार कोई अगर बोले कि ये करो वो करो तो आपको अच्छा लगेगा? Do grown ups do this in your experience? क्या ग्रोन अप्स, ग्रोन अप मतलब यहाँ पे एल्डर्स की बात हो रही है, जो ग्रोन अप होते हैं, बड़े लोग होते हैं, तो जब वो ऐसा करते हैं तब आप अपना एक्सपीरियंस बताइएगा। तो स्टूडेंट आप भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा कि आपको भी कभी ऐसा फील होता है कि जब देखो सब कहते हैं ऐसे बैठो, ऐसे करो, ये करो, ये नहीं करो। When Michael was five years old, यानी कि जो माइकल यानी इसके, अ, आपके बात करें जो इसके पोएट हैं, जब वो पाँच साल के थे, his mother took him to a nearby school for admission. उनकी मदर उन्हें लेके जाती है एक स्कूल में एक एडमिशन के लिए। The teacher asked, teacher क्या पूछती है, what does your mother call at you home child? तुम्हारी मम्मी बेटा तुम्हें क्या बोलती है घर में करने को या क्या कहती है? Michael don't came the confident reply. वो क्या कहता है, Michael don't came the confident, यानी कि वो कहते हैं कि वो क्या बोलती है, माइकल नहीं। तो ये आंसर जो होता है वो वो बच्चा देता है उस टीचर को। Note to chivvy is to nag, chivvy का मतलब होता है नैग करना। टू कंटिन्यूसली अर्ज, अर्ज का मतलब होता है स्टूडेंट टू पुश और फोर्स समवन, किसी को जब हम फोर्सफुली कुछ करते हैं। टू do something, कुछ करने के लिए, often in an annoying way. Annoying मतलब बिल्कुल हम जब चिढ़ जाते हैं एक तरीके से, हमें पसंद नहीं होता, इरिटेट वाला जिसे हम अगर बात करें तो according to the dictionary. So चलिए अब पोएम पढ़ना शुरू करते हैं। ग्रोन अप से थिंग्स लाइक, जो ग्रोन अप होते हैं वो क्या कहते हैं, ग्रोन अप यानी कि हमारे एल्डर्स की बात हो रही है। स्पीक अप, बोलो, यानी कि वो हमसे कहते हैं चलो आप बोलो। कोई अगर घर पे रिलेटिव आ गया तो उसके सामने बोलते हैं ना नमस्ते करो, बात करो, हेलो हाय करो, तो speak up. Don't talk with your mouth full, यानी माउथ फुल की बात हो रही है कि जब तुम खाना खा रहे हो तो खाना खाते समय बात मत करो।
Don't stare, stare मतलब होता है कि लुक फिक्सली, मतलब घूरना, जैसे हम किसी चीज़ को घूरते ही रह जाते हैं ना, अगर सामने हमें कोई चीज़ अच्छी लग रही है या बुरी लग रही है तो हम उसको देखते ही रह जाते हैं। तो हमारे पेरेंट्स कहते हैं ऐसे मत घूरो, चुपचाप से चलो, सीधा चलो। Don't point, ये तो बहुत होता है। पॉइंट मतलब जैसे उंगली दिखा के, अरे मम्मी वो आंटी को देखो वो क्या कर रही है, अरे मम्मी उनको देखो वो ऐसे क्या, उनकी जो ड्रेस है कितनी गंदी लग रही है, उनको देखो वो क्या खा रहे हैं। तो हम जैसे उंगली करके दिखाते हैं ना तो उससे पॉइंट करना कहते हैं। जब पेरेंट्स कहते हैं उंगली नीचे रखो, ऐसे नहीं करते। Don't pick your nose, pick your nose मतलब होता है स्टूडेंट जैसे नोज़ में उंगली डालना। तो पहले स्टेंजा में क्या बताया गया है कि बेसिकली जो हमारे, अ, हमारे जो ग्रोन अप्स होते हैं वो हमें एक एक करके चीज़ें बताते हैं कि जैसे वो हमें क्या कहते हैं, हमें इंस्ट्रक्शंस देते हैं एक तरीके से। तो यहाँ पे जो पोएम है वो खुलती है एक तरीके से लॉन्ग, अगर हम बात करें जिसमें लिस्ट है इंस्ट्रक्शंस की। In like likelihood these instructions are being issued by the adults to their young ones. Speak up, बोलो, don't talk while your mouth is full of food and there are many examples. अब देखिए सेकंड स्टेंजा क्या कहता है, ये भी एक लंबी चौड़ी लिस्ट आने वाली है आपके पास। सिट अप यानी कि बैठो। से प्लीज़ यानी कि जब आप किसी को कुछ कहते हो या उनसे कुछ सामान लेते हो तो पीछे से आवाज़ आती है, अरे प्लीज़ तो बोलो, ऐसे ले लोगे, मैनर्स कहाँ है तुम्हारे। लेस नॉइस यानी कि अगर आप कहीं खेल रहे हो या किसी के घर गए तो बिल्कुल हल्ला नहीं करना, शांति से। Shut the door behind you यानी कि जब भी घर से बाहर जाते हो तो दरवाज़ा उसे बंद करके जाओ। Don't drag your feet, drag मतलब वो जो बिल्कुल ज़मीन से चिपक चिपक के स्टूडेंट्स आप लोग अपने स्कूल टाइम पे काफ़ी ज़्यादा ये करते होंगे, बिल्कुल पैर घसीट घसीट के चलना, बिल्कुल मतलब प्रॉपर ना चलते उसे ड्रैग करना होता है। Haven't you got a hanky, अब अगर आपको कोल्ड हो गया या आपने छींक दिया तो पेरेंट कहेगा या कोई कहेगा अरे तुम हैंकी नहीं ला सकते हो, क्या तुम्हारे पास हैंकी है। Haven't you got a hanky यानी कि क्या तुम्हारे पास हैंकी नहीं है। Take your hands out of your pockets, और बिल्कुल आगे से आपके एल्डर्स खड़े हैं, आपके सीनियर्स खड़े हैं घर के, रिस-, अ, आपके जो भी हैं, और आप उनके साथ बिल्कुल पॉकेट में मज़े में हाथ डाल के टीचर्स के सामने ऐसे घूम रहे हो तो टीचर कहते हैं अरे जेब से हाथ बाहर निकालो, बिल्कुल सीधा चलो, चुपचाप करो। तो यहाँ पे भी एक लंबी चौड़ी लिस्ट मिली है आपको इस स्टेंजा में, जहाँ पे हमारे जो एडल्ट्स होते हैं, हमारे जो यंगर्स होते हैं, वो हमें बताते हैं कैसे बैठना है, कैसे बात करनी है, बिल्कुल नॉइस नहीं करना, दरवाजे बंद करने, एक तरीके से हमें इंस्ट्रक्शंस देते हैं। जो सेकंड, अ, स्टेंजा है वो भी बेसिकली सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है, जिसमें हमारी हर छोटी से छोटी जो एक्टिविटी है वो हमारे एडमिनिस्टर्ड की जाती है हमारे ग्रोन अप्स के सर्वेलेंस के अंडर में। सो बेसिकली स्टूडेंट इस वाले स्टेंजा में भी एक तरीके से हमें इंस्ट्रक्शंस दी जाती है, हमारे जो एडल्ट है वो इंस्ट्रक्शंस देते हैं, और, और कौन उसे फॉलो करता है, बच्चे उसे फॉलो करते हैं, यानी चिल्ड्रन उसे फॉलो करते हैं।
और यहाँ पे आपको क्यों बोला जाता है स्ट्रेट बैठने को या स्ट्रेट खड़े होने को, क्योंकि इससे क्या आप एक तरीके से अटेंटिव लगते हो, एक्टिव लगते हो। और अपने फीट्स को ड्रैग करने को क्यों मना कहा जाता है, क्योंकि उससे ऐसे लगता है कि एज अ बैड मैनर्स इन्हें काउंट करा जाता है। और हैंकी को क्यों ज़रूरत होती है बच्चे को, या तो अपना माउथ क्लीन करना होगा या फिर उन्होंने स्नीज़ कर दिया होगा उसके लिए भी वो एक तरीके से अच्छे मैनर में काउंट करा जाता है। जब आप स्नीज़ करते हो you should cover your mouth, तो ये सब उसमें होता है। सो बेसिकली यहाँ पे भी आपको फुल ऑफ इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं आपके ग्रोन अप द्वारा, क्योंकि जब अगर माउथ फुल होगा तो वो एक बैड मैनर्स होता है, क्योंकि जब आपके मुंह में खाना होता है और उस समय आप बात करोगे तो मे बी आपके मुंह से थोड़ा खाना गिर सकता है, तो वो एक बैड मैनर्स काउंट करा जाता है। और ना ज़्यादा शोर मचाना है, और जब भी आप खा रहे हो तो आपको बिल्कुल बातें नहीं करनी है। अब देखिए हमारा जो थर्ड स्टेंजा है वो हमें क्या इंस्ट्रक्शंस देता है। अब थर्ड स्टेंजा में भी आपको इंस्ट्रक्शंस और, और कुछ बातें बताई गई हैं, कैसे पुल your socks up, अपने सॉक्स ऊपर करो, यानी कि अगर वो नीचे बिल्कुल गिरे पड़े ढंग से हैं, नहीं प्रॉपरली वेयर नहीं है तो उन्हें अच्छे से करो। स्टैंड अप स्ट्रेट, बिल्कुल स्ट्रेट खड़े रहा करो। से thank you, अब thank you क्यों बोला जाता है स्टूडेंट, बेसिकली जब भी आप किसी से कोई गिफ्ट रिसीव करते हैं या किसी कोई आपकी हेल्प करता है तो एक तरीके से आपका एक गुड मैनर काउंट करा जाता है कि आप उन्हें एक thank you बोले। Don't interrupt, interrupt मतलब होता है स्टूडेंट की ब्रेक इन बिटवीन, यानी कि बीच में दखल अंदाजी करना। अब जैसे आपके पेरेंट फ़ोन पे बात कर रहे हो या कोई इंसान कुछ भी काम कर रहा है और आप उसे बीच में जाके डिस्टर्ब कर दो, या दो लोग आपस में बात कर रहे हैं और आप बीच में बोलो अरे सुनो ऐसा हुआ था, तो वो एक तरीके से इंटरप्ट करना कहलाता है। No one thinks you are funny, take your elbows off the table. No one thinks you are funny student, इसका मतलब ये है कि जैसे होता है ना कि जब घर पे कोई आता है तो हम बोलते हैं अरे तुमको तो ये आता है, ये करके दिखाओ, ये पोएम्स बना के दिखाओ, तो वहाँ पे बच्चे शाय फील करने लग जाते हैं। तो वहाँ पे उनके पेरेंट्स क्या कहते हैं उनको, अरे फ़िक्र मत करो, कोई तुम्हें बिल्कुल ये नहीं सोच रहा, कुछ तुम्हारे, तुम्हारा कोई मजाक नहीं उड़ाने वाला, कोई तुम्हें फ़नी नहीं सोचने वाला, तुम आराम से करो, बिल्कुल परफॉर्म अच्छे से करो इनके आगे। Take your elbows off the table, इसका मतलब होता है जैसे आप टेबल पे कहीं पे बैठे हुए हो तो टेबल के जब आपके एल्बोज़ होते हैं यानी हाथ जो होते हैं वो एक तरीके से कोहनी के, हम यहाँ पे पूरे हैंड की बात कर रहे हैं, तो वो टेबल के ऊपर नहीं होने चाहिए, वो हमेशा टेबल के नीचे होना चाहिए। ये एक तरीके से आपका एक मैनर्स टेबल एटिकेट्स के अंदर आता है कि जो आपके हैंड्स हैं वो टेबल पर नहीं होने चाहिए, हमेशा टेबल से नीचे होने चाहिए। अब देखिए जो लास्ट टू लाइन्स इसमें दी है कि हमें क्या दी है कि that can't you make your own mind up about anything, यानी मतलब तुम खुद से नहीं सोच सकते हो, ये जो तुम कर रहे हो गलत कर रहे हो। सो बेसिकली यहाँ पे अब हमारे जो अडल्ट है what they are doing that they are now asking the child to think independently, and the poet find this is very entirely unreasonable because the young child has not been trained to use his mind. अभी तक उसको नहीं बताया एग्जैक्टली कि उसको क्या करना है। He has only been trained to follow the instruction which are given by the adults. तो अभी तक उसको सिर्फ इंस्ट्रक्शंस मिली है, वो खुद से कैसे सब चीज़ें कर लेगा। तो यहाँ पे एक तरीके से पोएट क्रिटिसाइज भी करता है, एक तरीके से वो कहता है कि वो अभी कैसे सोच सकता है खुद से ही।
So here basically finally the couplet. Couplet होता है स्टूडेंट की लाइंस, टू लाइन के सेट को कपलेट बोला जाता है पोएम्स में। तो यहाँ पे बता रहा है कि एक तरीके से जो यंग चाइल्ड है वो थोड़ा ग्रोन अप हो चुका है और जो उसके अडल्ट्स है उसके आसपास वो बेसिकली हमेशा उससे बोलते थे कि ये करो वो करो, एक तरीके से हमेशा इंस्ट्रक्शंस देते थे। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि तुम खुद का दिमाग भी तो लगा सकते हो। तो यहाँ पे एक तरीके से आयरनी हम बात करें कि यहाँ पे जो बच्चा जिसको अभी तक इंस्ट्रक्शंस नहीं मिल रही है उसको फॉलो करते रहना है, तो वो एकदम से खुद से कैसे सोच ले कि उसको ये करना है वो करना है। तो यहाँ पे जो चाइल्ड है that is unable to decide anything for himself. So basically जो पूरी पोएम थी एक तरीके से हमें डोज और डोंट्स ही बताती है जो ग्रोन अप्स के होते हैं, जो हमें बेसिकली डिक्टेट किए जाते हैं यंग चिल्ड्रंस को कि उनको एक लिस्ट होती है, उनको ऐसे करना है ऐसे बैठना है, how to eat, how to talk, how to walk, in everything were instructions were given by our adults. तो बेसिकली इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं जो एडल्ट्स होते हैं जो यंग वंस को अपने इंस्ट्रक्शंस देते हैं कि उनको कैसे करना है क्या नहीं करना है, उनको एक तरीके से डोज और डोंट्स बताते हैं जो बेसिकली उनके लिए एक तरीके से कहीं ना कहीं सही भी होता है, because वो इसी एज में एक प्रॉपरली सीखते हैं चीज़ों को कैसे भी, तो कैसे वो चीज़ें होती हैं कैसे नहीं, कैसे नहीं होती है, क्या उन सब के लिए उनके लिए क्या बेस्ट होता है क्या नहीं होता, वो इसी एज में एक तरीके से सीखते हैं। अब हम बात करते हैं स्टूडेंट इसकी पोएटिक डिवाइसेस की, इसमें क्या पोएटिक डिवाइसेस यूज़ गई हैं। तो पहले तो अगर राइमिंग स्कीम की बात करें तो इसमें बेसिकली कोई राइम स्कीम नहीं है, सारे ही टर्म्स अलग-अलग हैं, ए बी सी डी पूरा ही अलग जा रहा है। अब हम बात करते हैं हमारी पोएटिक डिवाइसेस की। तो पहले स्टेंजा की अगर हम बात करते हैं तो उसमें आपके पास क्या दिया है, आपका जो डिवाइस यूज़ हुआ है वो हुआ है आपका एनाफोरा। सो स्टूडेंट एनाफोरा क्या होता है, बेसिकली किसी भी वर्ड का रिपीटेशन होता है इस-, इसमें। तो आपका जो रिपीटेशन हुआ है यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे हुआ है आपका don't talk with your mouth full, don't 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 don't. तो ये don't word जो है ये बार बार रिपीट हुआ है, तो इसलिए यहाँ पे आपका कौन सा पोएटिक डिवाइस हुआ है, यहाँ पे हुआ है आपका एनाफोरा। नेक्स्ट पोएटिक डिवाइस की बात करें स्टूडेंट तो वो हुआ है आपका एलिट्रेशन। एलिट्रेशन यानी कि क्या होता है, सेम लेटर या कॉन्सोनेंट साउंड का जो कंसेक्यूटिव लगातार वर्ड्स में आते हैं एक तरीके से। जैसे आप देखिए क्या क्या वर्ड्स हैं इसमें, don't drag, out of, mind up about anything, stand up straight. तो ये हुआ यहाँ पे एलिट्रेशन का यूज़। एक और इसमें आपका पोएटिक डिवाइस यूज़ हुआ है वो हुआ है आपका एंजमेंट। जैसे आपको दिख रहा है ये जो वाला आपका सेकंड स्टेंजा उसकी लास्ट लाइन है, यानी कि take your hands out of your pockets. तो इसमें कोई भी आपका पंक्चुएशन नहीं लगा है। तो जो एंजमेंट होता है उसका मतलब बेसिकली क्या होता है, कोई भी लाइन का कंटिन्यूशन, कंटिन्यूएशन और विदाउट एनी पंक्चुएशन मार्क। तो ये था इसका पूरा एक्सप्लेनेशन। उम्मीद करती हूँ कि बच्चों अब आपको समझ आ गया होगा कि चिवी जो पोएम है उसका मतलब क्या है। तो अगर आपको Poem Explanation अच्छा लगे तो फटाफट से लाइक कमेंट शेयर, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें।